Hello everyone, BSc first year के पिछले वीडियो में हमने स्पेशिएशन के अंतर्गत कॉजेज ऑफ स्पेशिएशन के बारे में पढ़ा था। इस वीडियो में हम टाइप्स ऑफ स्पेशिएशन के बारे में पढ़ेंगे। तो बात करते हैं जाति भवन के प्रकारों के बारे में। तो ये कुल चार प्रकार की होती है, जिसमें पहला प्रकार आता है एलोपैट्रिक स्पेशिएशन या इसे कहते हैं विस्थानिक जाति भवन। The process of speciation take place when the members of the population are isolated geographically from each other. तो जो जाति भवन की प्रक्रिया होती है यह किसी पॉपुलेशन या समष्टि के सदस्यों के मध्य तब आती है जब वो जियोग्राफिकली आइसोलेट हो जाते हैं, यानी जियोग्राफिक रूप से वो अलग-अलग हो जाते हैं। They when they are unable to mate, और ये जो होती है जातियाँ, यानी ये जो अलग हो रखे इंडिविजुअल या सदस्य होते हैं, ये आपस में प्रजनन करने में असक्षम हो जाते हैं। And hence genetic exchange is prevented और interfered is termed as allopatric speciation. तो इस प्रकार से जेनेटिक एक्सचेंज जो है वो इनमें रुक जाता है, यानी इनमें जीनीय जो आदान प्रदान होता है, जीनों का जो आदान प्रदान होता है वो इनमें प्रिवेंट हो जाता है या रुक जाता है या इनमें इंटरफेयर हो जाता है इसका, तो इसे एलोपैट्रिक स्पेशिएशन कहा जाता है। There may be a number of ways of isolating populations leading to allopatric speciation, यानी कि इनके अलावा भी और भी बहुत से तरीके या अनेक जो है वो रास्ते हैं जिसके कारण पॉपुलेशंस जो है वो आइसोलेट हो जाती है और जिसके कारण एलोपैट्रिक स्पेशिएशन होता है। जैसे from a river forming a new branch, यानी किसी नदी के अंदर नई ब्रांच या शाखा का बन जाना, इरोजन का होना यानी अपरदन का होना, फॉर्मिंग अ न्यू वैली यानी उससे एक नई घाटी का निर्माण हो जाना, group of species migrating to a new location यानी कि कुछ जाति का माइग्रेशन या पलायन कर जाना किसी नई लोकेशन या स्थान पर, without the opportunity to return, और उसके बाद में वो पुनः वापस वहाँ पर नहीं आ सकती है, यानी जिस नई लोकेशन पर जाएगी वो वहीं पर स्थापित हो जाएगी। Such as seed floating on an island across the ocean, और जैसे सीड या बीज बीज जो होते हैं वो तैर कर किसी आइलैंड या द्वीप पर पहुँच जाते हैं समुद्र के द्वारा, तो वो भी वापस नहीं आ सकते और वहाँ पर उग जाते हैं। तो इस प्रकार से दूसरे ये कई कारण हैं जियोग्राफिकल आइसोलेशन के अलावा भी, जिसके कारण एलोपैट्रिक स्पेशिएशन होता है।
The essence of the geographical separation needed to separate populations is entirely depend on the organism's biology and its capacity for dispersion. तो जो जियोग्राफिकल सेपरेशन होता है इनमें, उनका जो मूल अवयव है उनमें होता है कि ये पॉपुलेशन जो सेपरेट होती है कम्प्लीटली, ये डिपेंड होती है उस ऑर्गेनिज्म या जीव की बायोलॉजी यानी उसकी जैविकी के ऊपर और उसकी कैपेसिटी होती है डिस्पर्जन की, यानी उनमें जो वितरण होता है उनका, उसकी क्षमता उनमें कितनी है, तो उस क्षमता के आधार पर जो है ये जियोग्राफिकल आइसोलेशन जो है इनमें या सेपरेशन इनके अंदर होता है। If two rodent populations were split by the creation of new lake, जैसे दो रोडेंट पॉपुलेशन है यानी दो चूहों की समष्टियाँ हैं, ये अलग हो जाती है किसी एक नई झील के निर्माण के कारण। However continued gene flow would be unlikely, speciation would therefore be more likely. तो वहाँ पर जो उन दो अलग हो रखी पॉपुलेशंस के मध्य जो जीन फ्लो होता है यानी जीनों का जो आदान प्रदान है वो वहाँ पर नहीं होगा, जबकि वहाँ पर स्पेशिएशन या जाति भवन जो है उसकी अधिक संभावना रहती है, यानी कि दोनों ही अलग-अलग सेपरेट होने के बाद में उनमें स्पेशिएशन या जाति भवन की संभावनाएँ अधिक बढ़ जाती है। Allopatric processes are classified into two groups. तो विस्थानिक जाति भवन जो है इसकी प्रक्रियाएँ दो प्रकार से हो सकती है। If a new individual of a species migrate to a new geographical area, this is called dispersal. तो आ, कुछ जो नए इंडिविजुअल्स या उनके जो सदस्य होते हैं किसी जाति के, तो कुछ सदस्य माइग्रेट या पलायन कर जाते हैं किसी एक नए जियोग्राफिकल क्षेत्र के अंदर, इसे हम डिस्पर्सल या वितरण कहते हैं। If a natural condition happens to physically separate species, this is called vicariance, यानी जियोग्राफिकली सेपरेटेड होते हैं। यानी कुछ दूसरा कारण यह है कि नेचुरल कंडीशंस या प्राकृतिक स्थितियाँ ऐसी बनती हैं जिसके कारण वो भौतिक रूप से अलग हो जाती है स्पीसीज, जिसे वाइकेरियंस कहते हैं, या इसे जियोग्राफिकली सेपरेटेड यानी भौतिक रूप से अलग हो रखी स्पीसीज कहते हैं। तो दो प्रकार से इनमें एलोपैट्रिक प्रोसेस हो सकती है। तो इस डायग्राम की मदद से हम विस्थानिक जातिभवन को आसानी से समझ सकते हैं कि एलोपैट्रिक का मतलब होता है अदर प्लेस, एलो का मतलब होता है अदर, पैट्रिक का मतलब प्लेस, यानी दूसरे स्थान पर चले जाना, जिसका मतलब है कि जियोग्राफिकली जियोग्राफिकली आइसोलेटेड पॉपुलेशन, यानी जियोग्राफिक रूप से विलगन हो चुकी पॉपुलेशन या समष्टियाँ। जैसे यहाँ पर ये संपूर्ण एक समष्टि थी जैसे कीटों की, लेकिन इनके मध्य कुछ बैरियर आने के कारण ये दोनों ही प्रजातियाँ आपस में अलग हो जाती है। तो ये बैरियर होता है बीच में या बाधा जो है उत्पन्न हो सकती है किसी भी रूप से या जियोग्राफिक रूप से, यानी उनका जो क्षेत्र है वो अलग अलग हो जाता है। तो ये इसकी मूल प्रजाति हो, होती है और यहाँ से जो दूसरी स्थान पर चली जाती है, यानी जो उधर इस साइड रह जाती है प्रजाति, ये यहाँ पर नई स्पीसीज का निर्माण कर देते हैं। तो ये दोनों ही बाद में नई प्रजातियाँ बन जाती हैं। तो इस प्रकार से एलोपैट्रिक स्पेशिएशन या जाति भवन इनके अंदर होता है। इसके बाद आती है दूसरे प्रकार का जाति भवन, इसे कहते हैं पेरीपैट्रिक स्पेशिएशन या परिस्थानिक जाति भवन। It occurs when individuals found on the border, यानी कि किसी जाति के जो सदस्य होते हैं वो उस समष्टि के अंदर बॉर्डर या उसके किनारे पर पाए जाते हैं और border of a huge population split off from the main group, यानी कि बॉर्डर जो होता है एक बड़ी पॉपुलेशन या बड़ी समष्टि का जो किनारे पर उपस्थित जितने भी सदस्य होते हैं वो वहाँ उनमें से अलग हो जाते हैं, जो उसके मुख्य ग्रुप से अलग हो जाएँगे and result to a new species in course of time, और समय के साथ साथ जो है वो एक नई प्रजाति का निर्माण करेंगे। यानी कि जो किनारे के ऊपर पाए जाने वाले सदस्य होते हैं वो वहाँ से अलग होके नई जाति का निर्माण कर देते हैं। Differentiating it from allopatric speciation can be hard. अब इसका जो है एलोपैट्रिक स्पेशिएशन के साथ में डिफरेंस करना अधिक मुश्किल है, क्योंकि ये भी लगभग उसी प्रकार से होता है। When the population that branch off enters a distinct biological niche, तो जो पॉपुलेशन या समष्टि की शाखा जो निकलती है बाहर या शाखा के रूप में अलग हो जाती है, वो किसी एक विशेष बायोलॉजिकल या जैविक निकेत के अंदर प्रवेश करती है। Like feeding on different food, जैसे दूसरे प्रकार के भोजन पर वो फीडिंग करते हैं या उनका भोजन प्राप्त करते हैं, और surviving in a different environment, या वो किसी दूसरे एनवायरनमेंट के अंदर जीवित रहते हैं। पेरीपैट्रिक स्पेशिएशन अकर्स, और इनके कारण जो है परिस्थानिक जाति भवन इनमें उपस्थित होता है। Often these new populations that split away from the existing one are typically small. अब जो ये नई जो शाखा अलग होती है बड़ी पॉपुलेशन के अंदर, यानी जो नई पॉपुलेशन बनती है जो शाखा के रूप में अलग होती है, ये जो है इनकी जो साइज होती है, यानी इनका जो पॉपुलेशन का आकार होता है वो छोटा होता है, क्योंकि ये ब्रांच के रूप में उस बड़ी पॉपुलेशन से अलग होते हैं।
So this can have an effect on the proportion of some characteristics in new population compared with the old one. तो नई जो, नया जो ग्रुप बनता है इनका, जो छोटी ब्रांच के रूप में निकलता है, इनके अंदर कुछ जो लक्षण होते हैं उनके लक्षण जो है वो बड़ी पॉपुलेशन के कंपेयर में जो है वो अलग हो सकते हैं। फॉर से फॉर इंस्टेंस, उदाहरण के लिए, that are there is a bird population that is mostly blue. तो माना कि ये कोई बर्ड की पॉपुलेशन है जो अधिकांशतः ब्लू दिखाई देती है, बट सम आर रेड, लेकिन कुछ जो है उनमें लाल है। A smaller group of birds split out of the main group. एक छोटा सा पक्षियों का जो टुकड़ा है या ग्रुप है उनका, वो उनसे अलग हो जाता है। And red is the majority of this smaller group. और मान लीजिए कि इस छोटे ग्रुप के अंदर लाल कलर के जो पक्षी हैं वो अधिक हैं। It is probable that their descendants will also be mainly red. तो यह संभव है कि उनके जो पूर्वज हैं वो भी मुख्यतया लाल थे। Which is different from the main group, जो कि मुख्य ग्रुप से अलग होता है। तो ये मुख्य ग्रुप से जो है वो छोटा ग्रुप जो बनता है नया, उनके कैरेक्टर जो है वो अलग दिखाई देते हैं। This type of change in gene frequency is refer to as genetic drift. तो इस प्रकार का जो परिवर्तन है इनकी जीन की आवृत्ति में, ये रेफर किया जा सकता है या इसको जेनेटिक ड्रिफ्ट कहा जाता है। Many changes can take place over time. अनेक प्रकार के जो परिवर्तन होते हैं वो समय के साथ होते हैं। And these combined with the effect of genetic drift, और ये जेनेटिक ड्रिफ्ट के इफेक्ट के साथ में या इनके प्रभाव के साथ में ही जुड़े हुए रहते हैं। Can cause new species to evolve, और इसके कारण जो है नई प्रजाति का विकास होता है। तो इस डायग्राम से हम समझ सकते हैं कि पेरीपैट्रिक स्पेशिएशन क्या होता है। पेरी का मतलब होता है नियर यानी पास में ही, पैट्रिक का मतलब होता है प्लेस या स्थान। A small population isolated at the edge of a larger population, यानी कि एक छोटा सा पॉपुलेशन का टुकड़ा जो है वो बड़ी पॉपुलेशन के किनारों से अलग हो जाता है। तो मान लीजिए कि ये एक बड़ी पॉपुलेशन थी और इस बड़ी पॉपुलेशन में आ, किसी कारण से ये पॉपुलेशन इनमें अलग हो जाती है, तो छोटा सा टुकड़ा जो है बड़ी पॉपुलेशन का छोटा सा टुकड़ा अलग हो जाएगा। तो इस प्रकार का जो विलगन होता है और इसके द्वारा जो नई जाति बनती है, इस प्रक्रिया को पेरीपैट्रिक स्पेशिएशन कहते हैं। और ये जो है जियोग्राफिकली ज़्यादा आइसोलेट नहीं होते हैं, पास में ही इनके पाई जाती है। जो बड़ी पॉपुलेशन होती है इसके पास में ही ये छोटी पॉपुलेशन भी उपस्थित होती है। Thank you so much. इसका अगला भाग हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर पढ़ेंगे।